देटिंग की खबरों पर सिध्धार्तित मलहोत्रा हमरा फोकस बिस्तर से ज़्यादा फिल्मों पर बॉलेवोड एक्टर सिध्धार्तित मलहोत्रा लंबे समय से अपनी डेटिंग की खबरों को लेकर चर्चा में बने हुए हैं आलिया भट्ट से ब्रेक अप के बाद सिध्धार्थ का नाम कई एक ट्रेसेस के साथ जोड़ चुका है लेकिन अब सिध्धार्थ ने एक इंटर्व्यू में अपनी लव लाइफ के बारे में बात की है स्पोट बॉय को दिये एक इंटर्व्यू में सिध्धार्थ ने बताया मेरे पास छुपाने के लिए कुछ भी नहीं है मैं एक खुली किताब की तरह ही हूँ सिध्धार्थ ने मजा किया अंदाज में कहा हमरा फोकस बिस्तर से ज्यादा कुर्सी पर है तो हमरा फोकस बिस्तर से ज्यादा मूवीज पर है इस समय मुझे जो अलग-अलग तरह के रोल करने को मिल रहे है मैं उससे बहुत खुश हूँ मैं अपनी नई फिल्म की रिलीज़ को लेकर काफी एक्साइटेड हूँ बताते चलें कि हमरा फोकस बिस्तर से ज्यादा कुरसी पर है सिधार्थित की फिल्म जबरिया जोडी का सनवाद है रिलेशनशिप के सवाल पर परणीती चोपा ने कहा मैं शादी करने तक सिंगल रहना चाहती हूँ जब मैं किसी से शादी करने का मन बना लूँगी तभी मैं अपने रिलेशनशिप के बारे में बात करूँगी इस बात पर परणीती को बीच में रोकते हुए सिधार्थ ने कहा जब मैं किसी relationship मेरा हूँँगा तब मैं इस बारे में बता दूँगा इसके बाद सिधार्त और परणीती ने यह भी बताया कि फिल्म हसी तो फसी करने के बाद से उन दोनों के बीच bonding कितनी गहरी हो गई है पिछले दिनों दाकिन क्रॉनिकल को दिये एक इंटर्व्यू में सिधार्त से पूछा गया था कि वो शादी के बारे में क्या सोचते हैं इस पर सिधार्त ने बताया था पहले मेरे परणीती के लिए मुझे emotionally blackmail किया करते थे लेकिन अब शादी करने का कोई दबाव नहीं है मैंने अभी कुछ प्लान नहीं किया है कि मैं love marriage करूंगा या अरेज जो हो ना होगा हो जाएगा सिधार्त और परणीती की फिल्म जबरिया जोडी की बात करें तो फिल्म का निर्देशन प्रशान्त सिन्ग ने किया है पहले फिल्म का टाइटल शॉट गन शादी था जिसे बाद में बदल कर जबरिया जोडी कर दिया गया है ये एक multi-star movie है इसमें परणीती और सिधार्त के अलावा अपारशक्ति खुराना, जावेद जापरी, संजे मिश्रा, नीरत सूद समेत तमाम सितारे शामिल है फिल्म का निर्देशन प्रशान्त सिन्ग ने किया है